हम मुसलमानों के साथ हैं, फिर कहूं हम मुसलमानों के साथ हैं। ये कौन हो इसको हिंदू राष्ट्र बनाने वाले? इस सरकार ने वह मणिपुर बुलाने के लिए, सरकार की गलतियों को दाबने के लिए आप नूह पहले आए। इब यू नूह शांत नहीं हो रहा। इब कभी उनकी पंचायत करा दो दस मानस लेके, कभी उनकी। अरे हम खुले चैलेंज तक कह रहे, हम खूब कह रहे, अरे तब मेवात में मुसलमानों को कुछ कह के तो दिखाओ। जाट को तो लाइसेंस की जरूरत नहीं पड़ती, जाट के पास सारे हथियार ही नहीं। खरपल्ली मारे पास हथियार, दराती मारे पास हथियार, लाठी मारे पास हथियार। Mewat mini Pakistan, Rampur mini Pakistan, Moradabad Garh Shaheed mini Pakistan, Aligarh mini Pakistan. फिर मजा नु बता दे हिंदुस्तान कहाँ है।
अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं शारिफ खान। इससे पहले आपने किसी जाट और मुसलमान का ऐसा गहन रिश्ता नहीं देखा होगा जहां बच्चे से लेकर जवान और बूढ़े बुजुर्ग तक मुसलमानों को बचाने के लिए आगे आ गए हैं। जिस तरह से मेवात के अंदर मुसलमानों के घरों पर बुलडोजर चल रहा है और वहां पर कुछ असामाजिक तत्वों के द्वारा हिंसा भड़काई गई, जिसमें मुख्य आरोपी बिट्टू बजरंगी को गिरफ्तार भी कर लिया गया है। लेकिन अब 28 अगस्त को जल अभिषेक के नाम पर एक और बड़ी रैली निकालने की तैयारी कर रहे हैं कुछ लोग। उन सबको जवाब देने के लिए जाट समाज के पूरे के पूरे गांव आकर के खड़े हो गए और ये कह रहे हैं कि सबसे पहले तो हम सरकार से कहते हैं, जो हरियाणा की गवर्नमेंट है, कि इस रैली को निकालने से रोका जाए। अगर हरियाणा की गवर्नमेंट हमारा कहना नहीं मानती है, उसके बाद भी इन लोगों को परमिशन देती है रैली निकालने के लिए, तो हम एक दीवार के रूप में मुस्लिम भाइयों के सामने खड़े होंगे और हमारे बीच से वो रैली गुजरेगी। अगर उस रैली के अंदर से किसी ने भी अपशब्द बोले, किसी ने भी माहौल ख़राब करने की कोशिश की, तो हमारे पीछे जो मुस्लिम लोग खड़े होंगे वो बिल्कुल नहीं बोलेंगे और हम लोग उन दंगाइयों को मार मार के उनको उनकी अकल ठिकाने लगा देंगे अगर किसी ने भी वहां पर दंगा फैलाने की कोशिश की। ऐसा प्यार आपने नहीं देखा होगा। ये वीडियो मैं आपको दिखाने वाला हूं जाट भाइयों की, जहां पर आप बुजुर्गों को सुनेंगे, जहां पर आप जवानों को सुनेंगे, बच्चों से लेकर जवानों तक कितने इनके दिल में एक उत्साह भरा हुआ है मुस्लिम समाज के लोगों के लिए। और ये जानते हैं कि हरियाणा के मेवात के अंदर जिस तरह से मुस्लिम समाज के लोगों के दुकानों पर बुलडोजर चला, उनके घरों पर बुलडोजर चला, जबकि उनकी क्या गलती थी आप जानते ही हैं। तो इन सारी चीजों को देखते हुए चलते हैं इन जाट भाइयों के पास और जानने की कोशिश करते हैं कि आखिर इनके मन में, इनके दिल के अंदर इतनी प्रेम, प्रेम की भावना मुस्लिम समाज के लोगों के लिए कहाँ से आई। दोस्तों, जब से किसान आंदोलन हुआ है तब से लेकर जाट और मुसलमान मिल चुके हैं, क्योंकि जाट आंदोलन में मुसलमानों ने जाटों का बहुत बड़ा साथ दिया था। तो शुरू करते हैं वीडियो और उसके बाद आप और हम बातचीत करते हैं।
हम तो इब भी कह रहे हैं हम हिंदू नहीं है, हम तो इब भी कह रहे हैं हम अपनी बात से पलट नहीं रहे।
हम्म। हाँ।
जो हमारे भाई हिंदू हैं, मैं उनकी भावनाओं को ठेस नहीं पहुंचा रहा, मेरी बात को वैसे ना लियो।
हाँ। हाँ।
मुसलमान पांच वक्त की नमाज पढ़ता है, इनके मुकाबले कम शिक्षित होते हुए फजर की फजर की नमाज से शुरू होकर के और फिर डेढ़ बजे, फिर साढ़े चार बजे शाम, देर शाम तक पांच वक्त की नमाज मुसलमान पढ़ता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
हम्म।
ये जो हमारे भाई हैं जो घने धर्म के ठेकेदार बने, मैं सबको नहीं कह रहा, मैं उनको कह रहा जो घने ठेकेदार बने हैं धर्म के, उन तनु पूछ के देख लो, तम तड़की उठते के काम शुरू करो, ठेकेदार तम धर्म के बढ़ रहे, एक घंटा सुबह को संध्या नहीं कर सकते वे।
हम्म। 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 हाँ। हम्म।
हम एक घंटा सुबह और एक घंटा शाम को संध्या करते हैं।
हम्म। हम्म।
जितने भारत में आर्यवर्त के को मानने वाले आर्य समाज के लोग हैं, यू आर्यवर्त देश था भारत पहले से ही है।
हाँ। हाँ।
ये कौन हो इसको हिंदू राष्ट्र बनाने वाले, कहाँ कौन हो?
हाँ।
ये तो आर्यवर्त देश पहले से ही था।
हाँ, वहां पे महाराजा सूरजमल का फोटो लगा हुआ था, वहां पे कहा गया कि भाई जाट समाज भी हमारे साथ है, हाथ खड़ा करके कहा गया कि भाई जो जाट है वो हाथ खड़े करो। वहां पे तो थे जाट।
इस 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 बागपत डिस्ट्रिक्ट में चौधरी चरण सिंह का फोटो, मेरठ में चौधरी चरण सिंह का फोटो, कोई भी पार्टी चुनाव लड़ने आओ, कोई कैंडिडेट चुनाव लड़ने आओ, वो चौधरी साहब का फोटो लगा के आवे, चौधरी चरण सिंह का।
हाँ। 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 हम्म। हाँ। हम्म।
जब आप, मैं उनसे नु पूछना चाहूँ, जब तुम चौधरी चरण सिंह का फोटो लगाओ, इतनी महान आत्मा का फोटो लगाओ, तो कम से कम उसके विचार भी जान लो, उसकी नीतियां क्या थी, उन नीतियों पे भी चल लो।
हम्म। हम्म। हम्म।
फोटो लगाने से सब कुछ नहीं होता, जो हमारे महान पूर्वज हुए उनकी नीति पे भी तो चलो आप लोग।
हम्म। हम्म। ठीक है, आचार्य आजाद शास्त्री ने वहां पर मांग की कि भाई हमें जो है यहाँ मेवात में 100 लाइसेंस दिए जाए राइफल के,
सौ लाइसेंस से क्या हो जाएगा भाई? चलो हमने आचार्य को सौ लाइसेंस दे दिए, जाट को तो लाइसेंस की जरूरत ही नहीं पड़ती, जाट के पास सारे हथियार ही नहीं।
सुरक्षा करेंगे अपनी। हाँ। हम्म।
खरपल्ली मारे पास हथियार, दराती मारे पास हथियार, लाठी मारे पास हथियार।
हम्म। हम्म।
मणिपुर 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 मणिपुर, इतना भुंडा जघन्य अपराध इस मणिपुर में हुआ, देश में कहीं नहीं हुआ।
हाँ। हाँ। हाँ।
उस मणिपुर को दबाने के लिए तुमने और इन बीजेपी की सरकार ने दिखाया, नूह पे मोड़ दिया।
हाँ। हाँ। नहीं, मणिपुर का हमने खूब दिखाया, हाँ।
इब आप लोगों ने इस सरकार ने वह मणिपुर बुलाने के लिए, सरकार की गलतियों को दाबने के लिए आप नूह पे ले आए।
हाँ। हाँ।
इब यो नूह शांत नहीं हो रहा।
हाँ।
इब कदी उनकी पंचायत करा दो दस मानस लेके, कदी उनकी, अरे हम खुले चैलेंज तक कह रहे, हम खूब कह रहे, अरे तुम मेवात में मुसलमानों को कुछ कह के तो दिखाओ।
हाँ। हाँ। हाँ।
हम कह रहे मैनू, और मैं हम फिर कह रहे रोज पंचायत करूँ जाओ, कदी लाइसेंस मांगो, कदी कुछ मांगो।
हाँ, आप लोग खुल के साथ है। हाँ। हाँ।
एक बात बता, अस्सी प्रतिशत हिंदू के हैं ये, हम हिंदू हैं अस्सी प्रतिशत देश में, इन्हें लाइसेंस की कहाँ जरूरत पड़ेगी?
हाँ। हम्म।
इन्हें कौन मार देगा अस्सी प्रतिशत को? बीस प्रतिशत आदमी इनको मार देगा।
कह रहे हो तो मिनी पाकिस्तान बन चुका है वहां पे, आसान नहीं है मेवात में।
अरे मिनी, मिनी पाकिस्तान, Mewat mini Pakistan, Rampur mini Pakistan, Moradabad Garh Shaheed mini Pakistan, Aligarh mini Pakistan, थोड़े दिन पहले कराने को मिनी पाकिस्तान अमित शाह जी कह ही रहे थे।
कभी गए आप मेवात? लोग कह रहे कि, लोग कह रहे कि बहन बेटी सुरक्षित नहीं है उस इलाके में हिंदुओं।
सुन लो, सुन लो, सुन लो, सुन लो, मुजफ्फरनगर खाड़ापार मिनी पाकिस्तान, बड़ बड़ौत में पठानकोट में नहीं पाकिस्तान।
हाँ, हाँ,
फिर मज़ा नु बता दे हिंदुस्तान कहाँ है, फिर हिंदुस्तान बताओ कहाँ है मुझे।
हम्म।
ये राइड करवाने के काम है इनके, ये लड़ाई करानी चाह रहे।
हाँ।
हम नु कह रहे, थारे तो भी कह रहे अखबार वालों, तुम भी शांत बैठ जाओ।
हाँ। हाँ।
और ये रोज खामा खा रोटी पका रहे, इनकी रोटी इसी पे पके, इन्हें रोटी चाह पकानी डपली।
हम्म। हाँ। तो आप ये कह रहे हैं जो पंचायत कर रहे हैं वो लोग जो है उनको आप जिम्मेदार नहीं मानते समाज के?
जो पंचायत सही कर रहे, जो पंचायत कर रहे दंगा ना हो इस बारे में, जो पंचायत कर रहे भाईचारा बना रहे इस बारे में, जो पंचायत कर रहे कैसे कैसे खान पान चले मजदूरों का इस बारे में, वो पंचायत तो है सही।
हाँ। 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 हाँ।
और जो पंचायत में दे रहे उपद्र का भाषण, मार दो काट दो नू कर दो, वे अपराधी हैं।
हाँ। तो आपको क्या लग रहा है वहां पे जब ये भी कहा गया था भाई आपको जो है भड़काऊ भाषण नहीं देना है, उसके बावजूद भी भड़काऊ भाषण वहां पर हुए, तो क्या आपको लग रहा है सरकार की शह है?
इन इन मुसलमानों का पता हमारे पे कितना एहसान है इन मुसलमानों का।
कितना एहसान है, क्या एहसान है?
अगर मुसलमान ना हो ना, ना तो हमारे ट्रक चलें, अगर मुसलमान ना हो ना, ना हमारी गाड़ी बुग्गी ठीक हो, अगर मुसलमान ना हो ना, ना हमारे ट्रैक्टर ठीक हो, अगर मुसलमान ना हो ना, ना हमें काम करने के लिए लेबर मिले।
हाँ। हाँ। हम्म। हाँ। हम्म। हम्म।
हमारे तो हर वक्त का साथ है इनका, इन्हें खो दें हम।
हाँ। हाँ। तो आप तो नेता है, आप आप तो नेता है।
मतलब जो हमारी रीढ़ की हड्डी है, जो हमारी किसानों की रीढ़ की हड्डी है, उन्हें खो दें हम।
हाँ। हाँ। हाँ।
वे शास्त्री और फलाना तरी कौन कौन जो बता रहे तुम, वे आ जाएंगे हमारे द्वारा काम।
हाँ। हाँ।
दोस्तों आप बताओ इस वीडियो को देखकर आपको कैसा लगा? क्या इस वीडियो के अंदर जो शख्स बातचीत कर रहे हैं, और सबसे बड़ी बात तो दोस्तों जो धर्म होता है ना, धर्म मानव का धर्म है, मानव की मदद करना, इंसानियत दिखाना। यहाँ पर किसी को जय श्री राम का नाम लेकर डराने से कोई फायदा नहीं होता। जय श्री राम अगर आपको बोलना है तो प्यार के भाव में बोलिए, मन में बोलिए, धीरे से बोलिए, ना कि किसी के कान पर जाकर जोर से उसको बोल करके डराएंगे। दोस्तों मैंने आपको पहले भी बताया था, मेरे साथ में बहुत सारे हमारे हिंदू सनातनी भाई रहते हैं, वो लोग मुझसे कहते हैं और उन लोगों के साथ में मैं काफ़ी अलग-अलग जगहों पर जाता भी हूँ, तो वहाँ पर भी मुझे ये देखने को मिलता है कि जो bajrangdal के लोग होते हैं ना, rss के लोग, इन लोगों से जो हमारे सीधे साधे हिंदू भाई हैं उनको डर लगता है, इनके साथ में जाने से डर लगता है, इनके साथ बैठने उठने से डर लगता है। जब मैंने ये जानने की कोशिश की कि ऐसा क्यों, जबकि वो भी हिंदू धर्म से ताल्लुक़ रखते हैं, आप भी हिंदू धर्म से ताल्लुक़ रखते हैं, तो उनका ये कहना था कि ये लोग भड़काऊ होते हैं। भड़काऊ का मतलब जब बोलेंगे तो ज़ोर ज़ोर से बोलेंगे, आपके ऊपर किसी चीज़ को थोपने की कोशिश करेंगे कि ये करो, इस तरह से बातचीत करते हैं कि जैसे कि अगर हमने उनकी बात नहीं मानी तो वो हमें मारेंगे पीटेंगे। एक गुलामी वाला जो सीन होता है ना, जैसे हमारा कोई गुलाम है उनसे कहते हैं ऐसा कर ऐसा कर, वहाँ जा, ये कर, तो भगवान को भी कहते हैं ना कि बंदूक की नोक पे, बंदूक की नोक पर रख करके कहते हैं कि भगवान को मानो। अब वो लोग सीधे साधे लोग हैं, वो लोग अपने प्रेम की भाव से भगवान को मानते हैं, वो लोग लड़ना नहीं चाहते, वो किसी दंगे में शामिल नहीं होना चाहते, किसी शोभा यात्रा में शामिल नहीं होना चाहते। उनका ये कहना है कि हम किसी दंगा या शोभा यात्रा में जाने से अच्छा ये समझते हैं कि किसी इंसान की मदद कर दो, कोई गरीब आपकी बस्ती में है तो उस गरीब की मदद कर दो, ये सारी चीज़ें वो कहते हैं। तो ये लोग जो होते हैं bajrangdal के लोग, ये जबरन ये कहलाने का काम करते हैं कि बोलो जय श्री राम। तो इस सारी चीज़ों से उन लोगों को भी नफरत होती है। फिलहाल अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर ऑल का बटन सेलेक्ट कर लेना। इंशाल्लाह बहुत ही जल्द एक नई वीडियो के साथ आपके सामने हाजिर रहूँगा। तब तक अपने भाई को इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज़, जय हिंद, जय भारत।